हेलो फ्रेंड्स, क्या आप किसी कंपटीशन के लिए पहेलियाँ देख रहे हैं या किसी गेम में ओकेजन में आपको अगर पहेलियाँ लेनी है तो ये है आपके लिए बहुत ही interesting और मज़ेदार पहेलियाँ। इसके answers भी बहुत interesting है। एक बार ज़रूर पूरा वीडियो देखना है। अगर पसंद आता है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना है। देखते हैं पहली पहेली क्या है। बिना आग के कौन जलाती है? बिना आग के कौन जलाती है? और इसका आंसर है चिंता। कौन जलाती है? चिंता। वायु से अधिक दौड़ किसकी है? वायु से अधिक दौड़ किसकी है? मतलब वायु से भी अधिक फास्ट कौन दौड़ता है? तो इसका आंसर है मन। इसका आंसर है मन। नेक्स्ट है, सबसे बड़ा मकान कौन सा है? सबसे बड़ा मकान कौन सा है? और इसका आंसर आपको सोचना है। बहुत interesting आंसर है। अभी तक आपने ये पहेली कहीं भी नहीं देखी होगी या सुनी होगी हंड्रेड परसेंट। ओके, तो इसका आंसर आपको क्या लगता है मुझे कमेंट करना है। तब तक हम आगे का देखेंगे। नेक्स्ट है, जीवन मरण का चिन्ह क्या है? हमारे जीवन और मरण के बीच में जो चिन्ह होता है वो क्या है? और इसका भी आंसर बहुत interesting है और वो है सांस, है ना। जो हम सांस लेते हैं वही हमारे जीवन और मरण का चिन्ह है। सांस अगर है तो आप जीवित हो, सांस अगर नहीं है तो आप मर गए हो, है ना। तो जीवन और मरण दोनों का मिलके जो चिन्ह है वो है सांस। नेक्स्ट है, बहुत interesting सोचना है। जैसे जैसे मैं रीड करूँगी वैसे वैसे देखते हैं इसका आंसर कौन मुझे सबसे पहले कमेंट करता है। एक शब्द ऐसा बताए, एक शब्द ऐसा बताए जो थ्री लेटर्स का है। ओके, एक शब्द ऐसा बताए जिसका पहला अक्षर कटे तो वह तड़पती दुनिया का प्राण बचाता है। जिसका पहला अक्षर कटे तो वह तड़पती दुनिया का प्राण बचाता है। और तड़पती दुनिया का प्राण मतलब तड़पती दुनिया मतलब क्या हुआ? जो प्यासी है और उसका प्राण कौन बचाता है? जल, राइट। तो क्या हुआ? पहला अक्षर कटे तो तड़पती दुनिया का प्राण बचाता है, तो इसका आंसर हो गया जल। और अंतिम अक्षर निकालें, अंतिम अक्षर निकालें तो काज बनता है। काज मतलब काम, है ना। तो अगर आपने लास्ट वाला अक्षर निकाल दिया, जैसे ल निकाल दिया, तो आपका वर्ड बनेगा का, क्योंकि हमारी थ्री लेटर्स की ये पहेली है। तो अगर आपने ऊपर का फर्स्ट वाला क्वेश्चन देखा, तड़पती दुनिया की प्यास बुझाता है, जो लास्ट वाले अक्षर है तो जल हुआ। अब यहाँ पे आपको अंतिम अक्षर निकाल दिया तो काज बनता है, मतलब आपको आंसर इसी के अंदर ही दिया है। तो जो शब्द है वो क्या बन रहा है? काजल। काजल जो हम आँखों में लगाते हैं, है ना। तो एक बार पूरी पहेली आपको बता रही हूँ। एक शब्द ऐसा बताएं जो थ्री लेटर्स का है, जिसका पहला अक्षर कटे तो वह तड़पती दुनिया का प्राण बचाता है, मतलब आंसर हुआ जल। और अंतिम अक्षर निकाले तो काज बनता है, तो ये हो गया काज। तो जो वर्ड बना है वो हुआ काजल। ओके, अब ये वाले answers तो मैंने किए हैं। यहाँ पे जो लास्ट वाला हमारा क्वेश्चन जो मैंने यहाँ पे छोड़ा था, सबसे बड़ा मकान कौन सा है? आपको क्या लगता है सबसे बड़ा मकान क्या हो सकता है? इसका मुझे आंसर कमेंट करना है। ओके, तो मैं वेट कर रही हूँ सबके आंसर का। बहुत interesting, जो आपकी सोच है उसमें से थोड़ा सा आगे जाके आपको सोचना है, घर या बंगला या गाड़ी जो कुछ है, इससे थोड़ा सा आगे आपको जाके सोचना पड़ेगा सबसे बड़ा मकान कौन सा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपका इन इस क्वेश्चन का जो आंसर था वो आपको बता दूंगी। तब तक मुझे आपको इसमें कमेंट करना है याद से कि सबसे बड़ा मकान कौन सा है। Thank you.